नमस्कार। गुस्सैल बच्चे को कैसे शांत करें? आजकल माँ बाप दोनों काम काजी होते हैं, दोनों अपने काम में बिजी रहते हैं और बच्चे को समय नहीं दे पाते। बच्चे क्या करते हैं, घर पे या तो मोबाइल देखते हैं या फिर टीवी देखते हैं। उससे उनके मन में एक चिड़चिड़ापन, एक गुस्से की भावना पैदा हो जाती है। पुराने जमाने में तो माँ बाप बच्चे को समय देते थे, बच्चा आउटडोर गेम खेलता था और बच्चा घर में भी खेलता था, लेकिन आज के जमाने में बच्चा सिर्फ मोबाइल और टीवी पर आधारित हो चुका है। उसके उसके मन में एक चिड़चिड़ापन आ गया है। आप थोड़ा सा भी उसको कुछ कहोगे ना तो गुस्सा करता है, मैं ये नहीं करूंगा, मैं वो नहीं करूंगा, मैं ऐसा करूंगा। तो माँ बाप भी सडनली आश्चर्य में पड़ जाता है कि बच्चा ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है। लेकिन सारी गलती किसकी होती है? माँ बाप की होती है। क्या माँ बाप अपने बच्चे को टाइम दे रहे हैं? नहीं। तो कुछ ऐसी बातें हैं जो अपने बच्चों पर अप्लाई करें तो आपका बच्चा गुस्सा करना बिल्कुल छोड़ देगा। नंबर वन, खुली जगह पर सैर करवाएं। जब आपने देखा होगा अगर, अगर आपका बच्चा टीवी देख रहा है या मोबाइल देख रहा है और आप उससे मोबाइल ले लेते हो या टीवी का बटन स्विच ऑफ कर देते हो तो आपका बच्चा क्या करता है? जोर से गुस्सा करता है, जोर से हल्ला करता है, मैं टीवी देखूंगा, मैं होमवर्क नहीं करूंगा, मैं ये नहीं करूंगा, और रोने लगता है। क्यों? अगर आप स्विच ऑफ करने के बजाय टीवी का, आप मोबाइल लेने बजाय उससे आप उसको ये कहें, ले मोबाइल रख दे, मैं तेरे साथ खेलता हूँ, ले बेटा मोबाइल घर पे रख दे, अपन बाहर के घूमने चलते हैं, तो आपका बच्चा डेफिनेटली गुस्सा नहीं करेगा, वो हंसी हंसी आपके साथ चलेगा। या फिर आप कहोगे ले बेटा मोबाइल रख दे, अपन खेलते हैं, वो हंसी हंसी आपके साथ खेलेगा। लेकिन आप क्या करते हो, मोबाइल मेरे को दे दे, टीवी का स्विच ऑफ कर दे, टीवी बंद कर दे, होमवर्क कर। अगर आप ऐसा बिहेव बच्चों के साथ करोगे तो डेफिनेटली आपका बच्चा आपसे गुस्सा करेगा। आप उसको बाहर घूमने ले जाएं, आप घर में उसके साथ खेलें, थोड़ा सा समय बिताएं। मैं मानता हूं कि आज के समय में माँ बाप को टाइम नहीं है अपने जॉब से, अपने बिजनेस से। आज का टाइम ऐसा है कि इतना हेक्टिक शेड्यूल है, हो चुका है कि वो अपने बच्चे को टाइम नहीं दे पाते, लेकिन थोड़ा सा समय देना पड़ेगा आपको अगर अपने बच्चे को गुस्सेल होने से बचाना है तो। सेकंड, अच्छे श्रोता बने। आप हर वक्त बच्चों को डांटते रहते हो तो बच्चे के मन में एक हीन भावना पैदा हो जाती है। कभी-कभी ऐसा भी करे कि बच्चे की परेशानियां सुने, आखिर आपका बच्चा आपसे चाहता क्या है, उसकी प्रॉब्लम को महसूस करें और हो सके तो उस प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करें। आप हर वक्त आप देखोगे यार ये तो बच्चा है, हर वक्त इसकी कुछ न कुछ ऐसी मांगे होती रहती है जो नाजायज होती है और ऐसे ही डिमांड करता रहता है, ऐसे ही कुछ करता रहता है, लेकिन कुछ न कुछ उसकी ऐसी परेशानियां होती है जो जायज होती है।
वो परेशानियां आपको समझनी होगी और वो आपको दूर करनी होगी। आप माँ बाप हैं और अगर आप ये परेशानियां दूर नहीं करेंगे बच्चे की तो फिर कौन करेगा? आप नहीं करोगे तो बच्चे के मन में अंदर ही अंदर हीन भावना आएगी और वो अपने आप के प्रति गुस्सेल हो चुका होगा। और जब एक टाइम ऐसा आएगा ना, जब उसके अंदर इतना गुस्सा भर जाएगा ना, आप उसको दूर करना चाहोगे तो भी नहीं होगा। इसलिए जितना हो सके बच्चे की परेशानी सुने और बच्चे को प्यार से समझाने की कोशिश करें। थर्ड, सहानुभूति दिखाएं। हर वक्त आप बच्चे को डांटते रहते हो कि बच्चा ये कर रहा है, बच्चा होमवर्क नहीं कर रहा है, बच्चा टीवी देख रहा है, बच्चा मोबाइल देख रहा है। हर वक्त न डांटे उसको, कुछ न कुछ उससे प्रेम से बात करें, उसे प्रेम से समझाएं, उसको टाइम दे, उसके साथ समय व्यतीत करें और थोड़ा सा उसको प्यार से समझाएं। हर वक्त बच्चा डांट से नहीं समझ सकता है। ठीक है, कुछ गलती करता है तो आप डांटिए, हर वक्त उसको डांटना नहीं चाहिए। अगर हर वक्त आप डांटोगे ही डांटोगे तो वो बच्चा आपके प्रति एक दुश्मनी का व्यवहार कर लेगा। वो आप डांटिए लेकिन साथ में उसको सहानुभूति भी दिखाइए, उसको थोड़ा प्रेम से भी समझाइए, तभी आपका बच्चा आपसे प्रति प्रेम करेगा और गुस्सेल नहीं होगा, उसके अंदर एक गुस्से की भावना नहीं पैदा होगी। फोर्थ, बच्चे का माइंड डाइवर्ट करें। जब आप बच्चे का माइंड डाइवर्ट करोगे ना, डाइवर्ट कैसे करते हैं? बच्चे को कहीं घूमने ले जाएं, बच्चे को कोई अच्छी मूवी आई हो जो बच्चों के लिए देखने लायक हो वो मूवी दिखाएं। कभी-कभी सप्ताह में एक बार बच्चे को पार्क ले जाएं। कभी-कभी हो सके तो रोज़ आप टाइम नहीं दे सको तो कभी सप्ताह में 2 या 3 दिन बच्चे के साथ खेलें। इससे क्या होता है कि बच्चे का माइंड डाइवर्ट होता रहता है। अगर आप ये सब बच्चों के साथ नहीं करोगे और सिर्फ उसको टीवी दिखाओगे या फिर मोबाइल में उसको खो दोगे या फिर उसको सिर्फ होमवर्क ही कराओगे तो बच्चा एक तरह से पजल्ड महसूस करेगा, अपने आप को वो बड़ा बिजी महसूस करेगा। उसको आज के टाइम में तो वैसे ही बच्चा बाहर खेलना भूल चुका है, उसको आउटडोर गेम खेलने के लिए प्रेरित करें, उसको इंडोर में कम से कम रहने की कोशिश करें, उसको मोबाइल और टीवी से जितना हो सके दूर रखें, उसको कहें कि जाओ बाहर बच्चों के साथ खेलो। अगर बच्चे नहीं हो तो आप बच्चे के साथ खेलो, बच्चे का माइंड डाइवर्ट करें। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।